Hello students, welcome to KR CLASSES. आज हम Class 12 का Chapter 6 Electromagnetic Induction को रिवाइज करने वाले हैं। तो सबसे पहला जो टॉपिक है इसमें वो है Electromagnetic Induction. ठीक है, हमने एक मैग्नेट लिया है और एक हमने कॉइल ली है। ठीक है, तो मैग्नेट को जो हम मैग्नेट के नॉर्थ पोल को हम जब कॉइल के नज़दीक ले जाएंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कॉइल से क्या हो जाएगी, लिंक हो जाएगी। ठीक है, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस ज़्यादा से ज़्यादा पास होगी तो फ्लक्स इंक्रीज होगा। ठीक है, फ्लक्स इंक्रीज होने की वजह से, मैग्नेटिक फ्लक्स इंक्रीज होने की वजह से क्या होगा कि इस कॉइल में एक current पैदा हो जाएगा। ठीक है, इस और इसी प्रोसेस को, इसी फेनामेना को क्या बोलते हैं, Electromagnetic Induction. ठीक है, तो ये जो गैल्वेनोमीटर है वो डिफ्लेक्शन शो करने लग जाएगा। ठीक है, अब हम जब मैग्नेट को दूर ले जाएंगे तब भी क्या होगा, डिफ्लेक्शन होगा गैल्वेनोमीटर में। तो इससे ये पता चलता है कि, और स्टूडेंट्स ये बात याद रखना कि जो डिफ्लेक्शन होगा अगर हम दूर ले जाएंगे तो अपोजिट होगा। ठीक है, अपोजिट current इसमें इंड्यूस होगा। और ऊपर और एक और बात याद रखना, अगर ये कॉइल है हमारे पास और जो मैग्नेट है वो सपोज रेस्ट में है, ठीक है, तो जो गैल्वेनोमीटर होगा यहाँ पे वो डिफ्लेक्शन शो नहीं करेगा। ठीक है ना, ये बात आप ध्यान में रखना। जब कभी भी मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होता है, ठीक है, जब मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होता है तो एक EMF इंड्यूस होता है किसी भी कॉइल के अंदर। ठीक है, एक एक्सपेरिमेंट एक और लेते हैं स्टूडेंट्स हम हमने दो कॉइल ली है, प्राइमरी कॉइल और सेकेंडरी कॉइल। प्राइमरी कॉइल में स्टूडेंट्स हमारे पास क्या है, बैटरी है, बैटरी कनेक्टेड है तो इसमें current होगा और रेजिस्टेंस जो है स्टूडेंट्स का वो चेंज हो रहा है, वेरिएबल रेजिस्टेंस है। ठीक है, अब देखो स्टूडेंट्स, अगर हम रेजिस्टेंस को बढ़ाएंगे तो current क्या होगा, डिक्रीज होगा, क्योंकि I is equals to V upon R। ठीक है, आर इंक्रीज होगा तो current क्या होगा, डिक्रीज होगा। Current डिक्रीज होगा तो स्टूडेंट्स आपको पता है मैग्नेटिक फील्ड इक्वल्स टू क्या होता है, म्यू नॉट एन आई। ठीक है, तो current बढ़ेगा तो मैग्नेटिक फील्ड बढ़ेगा, मैग्नेटिक फील्ड बढ़ेगा तो आपको पता है फ्लक्स का फॉर्मूला क्या होता है, B A cos theta. Flux भी बढ़ेगा तो फ्लक्स जो लिंक हो रखा है सेकेंडरी कॉइल से वो क्या होगा, इंक्रीज होगा। तो फ्लक्स इंक्रीज होगा तो इसमें जो current है वो भी क्या हो जाए, होने लग जाएगा, डेवलप होने लग जाएगा, current भी इंड्यूस हो जाएगा। ठीक है, और अगर हम रेजिस्टेंस को कम करते हैं तो current बढ़ेगा, तो ये गैल्वेनोमीटर डिफ्लेक्ट करेगा अपोजिट डायरेक्शन में। ठीक है ना, तो एक्सपेरिमेंट 2 में हमने ये समझा कि एक कॉइल में अगर हम current को चेंज करते हैं तो दूसरी कॉइल में भी एक current इंड्यूस हो जाता है। और बात ये, ये याद रखना स्टूडेंट्स कि प्राइमरी कॉइल में अगर current कांस्टेंट है, current इंक्रीज नहीं हो रहा, डिक्रीज नहीं हो रहा, तो मैग्नेटिक फ्लक्स भी इंक्रीज डिक्रीज नहीं होगा। तो इस वजह से इसमें जो सेकेंडरी कॉइल है इसमें ईएमएफ इंड्यूस नहीं होगा, current इंड्यूस नहीं होगा, ठीक है ना। वैसे ही इसमें पिछले वाले एक्सपेरिमेंट में था, अगर अगर मैग्नेट रेस्ट में है, ठीक है, तो मैग्नेटिक फ्लक्स जो है वो कांस्टेंट रहेगा, ठीक है, मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज नहीं होगा टाइम के साथ, तो जो कॉइल है उसमें current इंड्यूस नहीं होगा और ईएमएफ भी पैदा नहीं होगा, ठीक है ना। अब देखो स्टूडेंट्स, Faraday's ने इसको एक्सप्रेस करा था दो स्टेटमेंट में, ठीक है। Whenever there is change in magnetic flux then an EMF is induced in the coil and will remain till magnetic flux linked with the coil changes. जब तक मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होगा तब तक ईएमएफ क्या होगा उस कॉइल में इंड्यूस होगा, ठीक है, बस सिंपल सा है। फिर उसके बाद दूसरा जो स्टेटमेंट इसने दिया था कि जो ईएमएफ की वैल्यू होगी, ठीक है, जो ईएमएफ की वैल्यू होगी वो होगी N times d phi upon d t, जहाँ पर एन है नंबर ऑफ टर्न्स, कितने टर्न्स हैं इसमें, ठीक है। जैसे ये कॉइल है हमारे पास, इस कॉइल में देखो आप एक दो तीन चार पाँच छः टर्न है, ठीक है। तो ऐसी एन टर्न्स अगर होंगे उसमें तो क्या होगा, E M F equals to d phi upon d t. और students d phi upon d t होता है कि rate of change of flux, ठीक है, जो फ्लक्स है वो टाइम के साथ कैसे चेंज हो रहा है, ठीक है ना। अब बढ़ते हैं हम Lenz's law में। लेंज ने क्या बोला था स्टूडेंट्स कि current इस तरह इंड्यूस होगा कि जो चेंजेस आए हैं, ठीक है, उसके आगे जो चेंजेस आए हैं उसको वो अपोज करे, ठीक है। एक बार एग्जांपल देखते हैं हम, तब समझ में आएगा आपको। देखो इस मैग्नेट को अगर सपोज हम पास ले जा रहे हैं इस कॉइल के, ठीक है। अब देखो ये स्टूडेंट्स, ये जो मैग्नेट था इसकी ओरिजिनल पोजीशन ये है, ठीक है। अब ये यहाँ पहुँच गया, ठीक है। तो जो मैग्नेटिक फ्लक्स है वो ज़्यादा, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस जो है वो ज़्यादा पास होगी इस कॉइल से, तो मैग्नेटिक फ्लक्स क्या हो गया, इंक्रीज हो गया। अब मैग्नेटिक फ्लक्स को ये डिक्रीज करना चाहेगा, ठीक है, ठीक है। अब ये मैग्नेटिक फ्लक्स को अगर डिक्रीज करना चाहता है तो ये जो, ये जो कॉइल है वो इसको पुश करेगी इस तरफ, लेफ्ट साइड की तरफ, और पुश तभी कर सक-, कर सकेगी जब इस कॉइल में क्या बनेगा, नॉर्थ पोल, ठीक है। तो नॉर्थ पोल बनेगा तो current किस डायरेक्शन में जाएगा, एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है ना। तो यहाँ पर आ जाएगा पॉजिटिव चार्ज, यहाँ पर आ जाएगा नेगेटिव चार्ज, क्योंकि देखो current हायर पोटेंशियल से लोअर पोटेंशियल में जाता है current, तो पॉजिटिव यहाँ पर हो जाएगा, ये ए पॉइंट पॉजिटिव हो जाएगा और बी, बी टर्मिनल क्या हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा, ठीक है ना। और स्टूडेंट्स अगर हम मैग्नेट को दूर ले जाएं तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस जो है वो कम पास होगी और फ्लक्स क्या होगा, डिक्रीज होगा। फ्लक्स डिक्रीज होगा तो ये जो कॉइल चाहेगा कि फ्लक्स इंक्रीज हो, जितना, जितना पहले था उतना, उतना हो जाए, ठीक है। तो क्या होगा, इस मैग्नेट को वो अट्रैक्ट करना चाहेगा, और मैग्नेट को अट्रैक्ट करना चाहेगा तो कैसे अट्रैक्ट करेगा, जब यहाँ पर क्या बनेंगे, साउथ पोल, साउथ और नॉर्थ अट्रैक्ट करते हैं ना एक दूसरे को, तो जो current है वो किस डायरेक्शन में जाएगा, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, ठीक है। और क्लॉकवाइज डायरेक्शन में अगर current जा रहा है तो जो ये बी टर्मिनल है वो क्या हो जाएगा, पॉजिटिव, और ए टर्मिनल है वो क्या हो जाएगा, नेगेटिव। तो पॉजिटिव से नेगेटिव current जाएगा, ठीक है। तो स्टूडेंट्स हमने मैग्नेट को जो मूव करने के लिए एनर्जी लगाई वो किसकी, किसके कारण है, मोशन के कारण। और मोशन के कारण जो एनर्जी प्रोड्यूस होती है या पोजीशन के कारण जो एनर्जी प्रोड्यूस होती है उसको बोलते हैं मैकेनिकल एनर्जी, ठीक है। तो जितनी हमने mechanical energy, mechanic, mechanical energy हमने यूज़ करी उतनी यहाँ पर इलेक्ट्रिकल एनर्जी में वो क्या हो गया, कन्वर्ट हो गया। So this is the law of conservation of energy. तो Lenz's law को हम बोल सकते हैं Lenz law is the consequence of conservation of energy, ठीक है। यहाँ पर हमने लिखा हुआ है Lenz law is the consequence of law of conservation of energy. Lenz law law of conservation of energy का एक परिणाम है, ठीक है। तो हम दोबारा से इसको समझ लेते हैं। देखो Lenz's law ने ये कहा था कि अगर जो EMF की डायरेक्शन होगी वो इस तरीके से होगी कि वो चेंजेस जो हुए हैं उसके आगे उसको अपोज करे, ठीक है। इसलिए हम यहाँ पर क्या लगा देते हैं, बस माइनस साइन। तो E equals to minus N D phi upon D T. Faraday's law ने तो देखो स्टूडेंट्स EMF का मैग्नीट्यूड के बारे में बताया था, जो EMF का मैग्नीट्यूड होगा वो N D phi by D T होगा, लेकिन EMF की डायरेक्शन किसने बताई थी, Lenz's law ने, ठीक है। और Lenz law law of conservation of energy को क्या करता है, होल्ड करता है, ठीक है ना। अब स्टूडेंट्स हमें Lenz's law को हमेशा यूज़ करना है current की डायरेक्शन निकालने के लिए, ठीक है। अब सपोज ये रॉड है जिसकी लेंथ क्या है, एल है। अब हम, अब हम इसको किसके मैग्नेटिक फील्ड के अंदर क्या कर रहे हैं, मूव कर रहे हैं। पहले ये मैग्नेटिक फील्ड से आउट के बाहर था, ठीक है, मैग्नेटिक फील्ड के आउटसाइड था। तो जैसे ही हम इसको मैग्नेटिक फील्ड के अंदर ले जाएंगे तो मैग्नेटिक फ्लक्स क्या हो जाएंगे, इंक्रीज हो जाएंगे। तो ये रॉड जो चाहे, ये रॉड चाहेगी कि ये मैग्नेटिक फ्लक्स डिक्रीज हो जाए, तो फोर्स ये लेफ्ट साइड में लगाएगी, इस तरफ को मूव करेगी, ठीक है। तो इसमें जो फोर्स लगेगा वो इस तरफ का लगेगा, लेफ्ट साइड की तरफ, ठीक है। और मैग्नेटिक फील्ड क्या है, इनवर्ड, जो क्रॉस होता है उसका मतलब क्या होता है, इनवर्ड मैग्नेटिक फील्ड। तो मैग्नेटिक फील्ड अंदर की तरफ है, ठीक है। तो current किस तरफ लगेगा, current ऊपर लगेगा इधर। आप इसमें यूज़ करेंगे राइट हैंड थंब रूल, ठीक है। आपको current की डायरेक्शन से क्या करना है, ये आई है current, सपोज ऊपर जाता है current, तो current की डायरेक्शन से आपको बी की तरफ उंगलियां घुमानी है राइट हैंड की, और अंगूठा देगा आपको डायरेक्शन ऑफ फोर्स। और ये क्यों हो रहा है, क्योंकि जो फोर्स होता है, force on conductor is equals to I L cross B, ठीक है, ठीक है। तो current एलिमेंट जो है, यहाँ पर लेंथ है हमारी, current एलिमेंट है जो है, उससे हमें क्या करना पड़ता है, क्रॉस प्रोडक्ट कराना पड़ता है किसके साथ, मैग्नेटिक फील्ड के साथ। तो एल से आप घुमाओगे हाथ बी की तरफ और अंगूठा जिस डायरेक्शन में एक्सटेंड होगा वो होगी डायरेक्शन ऑफ फोर्स, ठीक है। और फोर्स की डायरेक्शन हमें पता थी इस बार, मैग्नेटिक फील्ड अंदर है हमें ये भी पता था, तो current कहाँ जाएगा, ऊपर। तो current कहाँ से कहाँ मूव होगा, बी टू ए, ठीक है। और जो इसमें EMF इंड्यूस होगा, एक जो EMF मतलब पोटेंशियल डिफरेंस जो क्रिएट होगा इस रॉड में, उसका जो फॉर्मूला निकल के आएगा ड्राइव करके, वो आएगा बी एल वी, ठीक है। लेकिन एक बात याद रखना कि जो मैग्नेटिक फील्ड होना चाहिए वो वेलोसिटी के परपेंडिकुलर होना चाहिए, ठीक है।
ठीक है। अगर आपके पास हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है और वर्टिकल कंपोनेंट है, ठीक है, तो आप किसी केस में आप हॉरिजॉन्टल का यूज़ करोगे। अगर वेलोसिटी सपोज इनवर्ड हो रही है तो हॉरिजॉन्टल जो मैग्नेटिक फील्ड होगा वो क्या होगा, परपेंडिकुलर होगा वेलोसिटी के, तो आप उस केस में यूज़ करोगे हॉरिजॉन्टल मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है। अगर वेलोसिटी इस तरफ है और जो वर्टिकल कंपोनेंट है वो इस तरफ है तो आप उसमें यूज़ करोगे वर्टिकल मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है, क्योंकि वो परपेंडिकुलर हो जाएगा। तो परपेंडिकुलर मैग्नेटिक फील्ड आपको यूज़ करना है इसमें E equals to B L V, और इसका डेरिवेशन है, इसका डेरिवेशन आप कर लेना, ठीक है, बहुत ईजी सा डेरिवेशन है। और current की डायरेक्शन कहाँ से कहाँ होगी, बी से ए की तरफ, ठीक है। अब स्टूडेंट्स हमें एक रॉड को थीटा एंगल से मूव करना है मैग्नेटिक फील्ड में, ठीक है। अब देखो स्टूडेंट्स जो क्रॉस है, आपको पहले पहले ही बताया था कि ये क्रॉस, इस क्रॉस का मतलब क्या होता है, इनवर्ड, ठीक है। तो मैग्नेटिक फील्ड सपोज इनवर्ड जा रहा है और लेंथ इधर है हमारे पास इसकी, ठीक है। तो देखो स्टूडेंट्स हम इसको इस तरफ मूव कर रहे हैं, ये हमारा हो गया क्या, anti clockwise. Anti clockwise को जब हम मूव करेंगे तो ये रॉड जो है मैग्नेटिक फील्ड के अंदर आ जाएगी, ठीक है। तो मैग्नेटिक फ्लक्स जो होगा इंक्रीज होगा, क्योंकि एरिया इंक्रीज हो जाएगा ना। यहाँ पर रॉड है, फिर रॉड यहाँ मूव करेगी, तो रॉड ने जितना एरिया, एरिया जो कवर करा वो इंक्रीज हो जाएगा। एरिया इंक्रीज होगा तो आपको पता है फ्लक्स इंक्रीज हो जाएगा। फ्लक्स इंक्रीज होगा तो ये जो रॉड चाहेगी कि फ्लक्स डिक्रीज हो जाए, ठीक है। डिक्रीज करने के लिए ये फोर्स अपने आप पे लगाएगी इस तरफ को, पीछे की तरफ, ठीक है, यहाँ पे, यहाँ पर लगेगी फोर्स इसमें। तो आप इसको ध्यान से देखिए, जो ये एरो मैंने बना रखा है ये इनवर्ड है, ठीक है, और ये लेंथ ऐसे में, ठीक है। तो जो, और जो इसमें फोर्स लग रहा है वो किधर लग रहा है, इधर, ठीक है। तो और ऐसा कब सम, कब पॉसिबल हो सकता है, जब current यहाँ जाएगा, ठीक है। आप इसको राइट, राइट हैंड की मतलब उंगलियों को यहाँ से इधर टर्न करेंगे, ठीक है, तो जो इस तरफ क्या एक्सटेंड होगा आपका थंब, ठीक है। जो थंब होता है वो डायरेक्शन देता है किसकी, फोर्स की डायरेक्शन, ठीक है। दोबारा से मैं लिख देता हूँ formula, I L cross B, ठीक है। एल से बी की तरफ मूव करना है आपको, ठीक है। और जो एल है वो current की डायरेक्शन में होता है, ठीक है। current ऊपर जाएगा तभी आप इधर मूव करोगे एल से बी की तरफ, और आपको जो मिलेगा क्या। और स्टूडेंट्स इसको ये मैग्नेटिक फील्ड ना इनवर्ड है, ठीक है। आप इनवर्ड इसको यहाँ इस पॉइंट में इनवर्ड है मैग्नेटिक फील्ड, तब आप करके देखें इसको, राइट हैंड की जो उंगलियां हैं उसको एल से बी की तरफ घुमाओगे तो फोर्स इस तरफ ही आएगा, ठीक है ना। तो current आपका किस तरफ से किस तरफ जाएगा, क्यू से ओ की तरफ, ठीक है। इसको सही कर देते हैं, क्यू से ओ की तरफ, क्यू टू ओ। और एक बात याद रखना कि जो इलेक्ट्रॉन है वो अपोजिट मूव करेगा ओ टू क्यू, ठीक है। और स्टूडेंट्स जो इसमें EMF जनरेट होगा इस कॉइल में वो होगा E equals to half B L square omega, ठीक है।
और स्टूडेंट्स जो ओमेगा का फॉर्मूला होता है वो d theta upon d t होता है, ठीक है। मतलब एंगल जो है वो टाइम के साथ, टाइम के रिस्पेक्ट में कितनी कितनी तेज़ी से इंक्रीज या डिक्रीज हो रहा है, ठीक है। और two pi upon T, T क्या होता है, time period, time required to complete one rotation, ठीक है। और टू पाई एफ भी होता है इसका फॉर्मूला, या वी अपॉन रेडियस, ठीक है, वेलोसिटी अपॉन रेडियस एल, ठीक है। एल क्या हो जाएगा यहाँ पर, रेडियस। और इसका फॉर्मूला याद रखना E equals to B L square half B L square omega, ठीक है। और इसका भी स्टूडेंट्स क्या होगा आपके पास, डेरिवेशन, ठीक है। इस डेरिवेशन को भी आप कर लेना। अब स्टूडेंट्स जो हमारे पास नेक्स्ट टॉपिक है वो है self Induction का। अब self Induction को पढ़ने से पहले आप इस कॉइल को देखो ध्यान से, ठीक है। अब इस कॉइल में देखो current ऐसे जा रहा है, आप right hand thumb rule use करो। जो थंब है, थंब को आपको रखना है किसकी डायरेक्शन में, current के डायरेक्शन में, ठीक है। और मैग्नेटिक फील्ड आपको मिल जाएगा उंगलियों से, ठीक है। ये उंगली उंगलियां आपकी इस तरफ घूमेंगी, ठीक है। और आप इस इस जो अप, ये जो कॉइल है इस वायर में current जो है अपोजिट डायरेक्शन में जा रहा है, थंब आपका नीचे की तरफ पॉइंट होगा तो मैग्नेटिक फील्ड आपका जाएगा ऐसे कुछ, ठीक है। तो स्टूडेंट्स ये हमने रियोस्टेट लगा रखा है यहाँ पर। अब जैसे मैंने पहले बताया था रेजिस्टेंस जो होता है और current जो होता है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं। रेजिस्टेंस बढ़ाएंगे तो current क्या होगा, डिक्रीज। सपोज that resistance को हमने डिक्रीज करा तो current क्या होगा, इंक्रीज। Current इंक्रीज होगा तो आपको पता है कि मैग्नेटिक फील्ड क्या होगा, इंक्रीज। मैग्नेटिक फील्ड बी जो है वो इंक्रीज होगा तो फ्लक्स भी क्या हो जाएगा, इंक्रीज। तो फ्लक्स जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू है मैग्नेटिक फील्ड, और मैग्नेटिक फील्ड डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है current के। तो current इंक्रीज होगा तो मैग्नेटिक फील्ड भी क्या होगा, मैग्नेटिक फ्लक्स भी क्या होगा, इंक्रीज होगा। मैग्नेटिक फ्लक्स इंक्रीज होगा तो स्टूडेंट्स ये जो कॉइल है ये चाहेगी कि फ्लक्स क्या हो जाए, डिक्रीज, ठीक है। तो फ्लक्स डिक्रीज करने के लिए यहाँ पर क्या आ जाएगा, नॉर्थ पोल, ठीक है। स्टूडेंट्स जब भी फ्लक्स इंक्रीज होता है तो उस कॉइल में, सपोज ये कॉइल है हमारे पास, इसमें अगर फ्लक्स इंक्रीज हो रहे हैं, ठीक है, तो इसमें बन जाता है नॉर्थ पोल, ठीक है, हमेशा याद रखना, ठीक है ना। क्योंकि जब फ्लक्स इंक्रीज कब होता है, जब मैग्नेट उसके पास आता है, नॉर्थ पोल साउथ पोल है ना, मैग्नेट उसके पास आ रहा है, इसका मतलब फ्लक्स जब इंक्रीज होता है तो मैग्नेट उसके पास आ रहा है, तो वो कॉइल चाहेगी कि मैग्नेट, वो जो मैग्नेट है वो उससे दूर चल जाए, तो दूर करने के लिए वो नॉर्थ पोल बना देगा अपनी तरफ, क्योंकि नॉर्थ पोल नॉर्थ पोल क्या करते हैं, एक दूसरे को रैपल करते हैं, ठीक है ना। तो जो अपोजिट current है स्टूडेंट्स, जो अपोजिट current, एक अपोजिट current क्या होने लग जाएगा, इसमें फ्लो होने लग जाएगा, ठीक है। अपोजिट current इसमें क्या होने लग जाएगा, इंड्यूस हो जाएगा। ये इंड्यूस current है, ठीक है, आई इंड्यूस्ड, और जो ये आई है ये मेन current है, कैपिटल आई। तो जो ये आई इंड्यूस है उसके वजह से जो मेन current है वो डिक्रीज होगा, ठीक है, मेन current डिक्रीज, ठीक है, बैक ईएमएफ इंक्रीज, जो बैक ईएमएफ है वो इंक्रीज होगा, ठीक है ना। और ये तब तक चलेगा जब तक current कांस्टेंट नहीं हो जाता, ठीक है। जब current कांस्टेंट हो जाएगा तब ये सिलसिला ख़त्म हो जाएगा और कर, जो इंड्यूस current है वो ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है ना। तो तो ये कॉइल की एक प्रॉपर्टी होती है, ये हर कॉइल में होता है, ठीक है। तो कॉइल के पास एक प्रॉपर्टी होती है जिसकी वजह से वो क्या करता है, करंट के इंक्रीज या डिक्रीज होने को अपोज करता है, ठीक है ना। तो इसी प्रॉपर्टी को बोलते हैं हम self induction. So self induction is a property of a coil due to which an opposing induced EMF develops in that coil which opposes the growth और डीके ऑफ करंट। अगर करंट की ग्रोथ हो रही है तो उसको वो अपोज करेगा, घटा देगा। अगर करंट का डीके हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है करंट, तो उसको वो क्या करेगा, इंक्रीज कर देगा, ठीक है ना। और इसी प्रॉपर्टी को बोलते हैं हम self Induction. और स्टूडेंट्स यहाँ पर आपने देखा कि जो फ्लक्स है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है आई के, तो इससे ही हम एक फार्मूला जनरेट करेंगे, flux is directly proportional to I, ठीक है। फ्लक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, एल आई, जहाँ पर एल क्या है, एक कांस्टेंट है जिसको बोलते हैं हम coefficient of self induction, coil का self inductance, ठीक है, कितना वो अपोज कर सकती है, कर, कर सकती है वो कॉइल करंट को, करंट के डिके को या करंट की ग्रोथ को, ठीक है। तो एल इक्वल्स टू होगा फाई अपॉन आई, ठीक है। और जो इसकी एस आई यूनिट होती है वो होती है हेनरी। और जो ई एम एफ है, ई एम एफ का जो फॉर्मूला होता है वो minus d phi upon d t होता है। तो यहाँ से हम एल का एक और नया फॉर्मूला बनाएंगे और फाई का जो यहाँ से फर्स्ट इक्वेशन जो बनाई हमने phi equals to L I, इसको हमने पुट कर देना है यहाँ पे, phi equals to L I हो जाएगा, एल कांस्टेंट जो है वो बाहर आ जाएगा तो D I upon D T हो जाएगा, तो एल इक्वल्स टू हो जाएगा minus E upon D I by D T. तो self inductance इक्वल्स टू होता है induce E M F upon rate of change of current, ठीक है। अब हम देखो इसका भी एक डेरिवेशन है स्टूडेंट्स, अगर हमें एक सोलेनाइड का क्या निकालना है, सोलेनाइड का हमें self inductance निकालना है, तो एल इक्वल्स टू कितना आएगा, mu naught N square A upon L, ये डेरिवेशन है। और स्टूडेंट्स हो सकता है कि जो सोलेनाइड है उसके अंदर एक रॉड रखी हुई है जिसका जो परमेबिलिटी है वो क्या है, म्यू है, तो उसका self inductance कुछ ऐसे निकलेगा mu N square A upon L, ठीक है। और म्यू आर जो होता है रिलेटिव परमेबिलिटी होता है वो, वो होता है म्यू अपॉन म्यू नॉट। यहाँ से म्यू की वैल्यू कितनी निकली, mu R into mu naught. तो एल का जो फॉर्मूला आएगा यहाँ पर छोटा एल आएगा स्टूडेंट्स, जो छोटा एल है स्टूडेंट्स वो लेंथ है किसकी, सोलेनाइड की लेंथ, ठीक है। इसको भी मिटा देते हैं, इसको ये कैपिटल एल की जगह छोटा एल है, ठीक है। जो स्मॉल एल है वो है लेंथ ऑफ सोलेनाइड। तो एल इक्वल्स टू होगा mu R mu naught N square A upon L, ठीक है। तो ये हो जाएंगे हमारे self inductance के फार्मूला जो है mu R mu naught N square A upon L. जब सोलेनाइड के अंदर एक मीडियम है जिसकी परमेबिलिटी, परमेबिलिटी म्यू है, ठीक है। अगर स्टूडेंट्स फ्री स्पेस है सोलेनाइड के अंदर तो उसमें उसके लिए हम यूज़ करेंगे formula L equals to mu naught N square A upon L, ठीक है। अब देखो स्टूडेंट्स अगर हम इंडक्टर्स को सीरीज़ में जोड़ते हैं तो अब देखते हैं क्या होता है, टोटल जो ई एम एफ होता है वो डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। पहले वाले इंडक्टर में ई वन, सेकेंड में ई टू और थर्ड में क्या हो जाएगा ई थ्री।
और टोटल ईएमएफ जो है वो कितना है, ई है, तो E equals to E one plus E two plus E three हो जाएगा। और अभी हमने Faraday's law से पढ़ा था कि E equals to minus d phi upon d T होता है, तो ई वन हो जाएगा minus d phi one upon d T और प्लस ई टू हो जाएगा minus d phi two upon d T, E three हो जाएगा plus minus d phi three upon d T, D T, ठीक है। और फाई का फार्मूला एल आई होता है, तो एल आई हम यहाँ यूज़ कर देंगे, फाई वन हो जाएगा एल वन आई और एल टू आई और एल थ्री आई, ठीक है। आई क्यों हो रहा है, क्योंकि देखो स्टूडेंट्स जो सीरीज, सीरीज में जो current होता है वो सेम जाता है, ठीक है, सब में current जो है वो सेम जाएगा। तो I D I upon D T common ले लेंगे, minus D I upon D T cancel हो जाएगा और माइनस माइनस से भी माइनस कैंसिल हो जाएगा, एल इक्वल्स टू आ जाएगा L one plus L two plus L three, ठीक है। यहाँ पर हमने D I by D T को कॉमन लिया है स्टूडेंट्स, ठीक है, minus D I upon D T, L one plus L two plus L three अंदर रह जाएगा, तो हमारे पास टोटल इंडक्टेंस आ गया L equals to L one plus L two plus L three. तो सीरीज़ में हम जब इंडक्टर को जोड़ते हैं तो उस उनका इंडक्टेंस इंक्रीज होता है, ठीक है ना, जैसे रेजिस्टेंस में होता है। अब पैरेलल में स्टूडेंट्स, पैरेलल के लिए हम क्या फॉर्मूला कैसे जनरेट करेंगे, देखो पैरेलल में current डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है I one I two I three, तो टोटल current इक्वल्स टू आएगा I equals to I one plus I two plus I three, ठीक है। और स्टूडेंट्स दोनों तरफ अगर हम डिफ्रेंशिएट कर दें, दोनों तरफ अगर डिफ्रेंशिएट कर दें टी के रिस्पेक्ट में, तो आएगा हमारे पास D I upon D T और इधर आ जाएगा D I one upon D T, D I two upon D T और इधर आ जाएगा D I three upon D T, ठीक है। तो स्टूडेंट्स हमने एक फार्मूला पढ़ा था L equals to minus E upon D I upon D T, तो D I upon D T हो जाएगा माइनस ई अपॉन एल, ठीक है। इस फार्मूले को हम यहाँ पर यूज़ करने वाले हैं। D I upon D T हो जाएगा माइनस ई अपॉन एल और D I one upon D T हो जाएगा minus E upon L one, ऐसी D I two upon D T हो जाएगा minus E upon L two, D I three upon D T हो जाएगा minus E upon L three, और माइनस ई को दोनों तरफ कॉमन लेके हम कैंसिल कर देंगे, ठीक है। तो जो इंडक्टेंस होता है वो पैरेलल में क्या होता है, डिक्रीज हो जाता है, ठीक है। और उसके लिए हम फार्मूला यूज़ करते हैं one upon L equals to one upon L one plus one upon L two plus one upon L three. तो स्टूडेंट्स जैसे हमने self Induction पढ़ा वैसे Mutual Induction है, ठीक है। इसमें डिफरेंस इतना है कि हमने दो कॉइल लेनी है, एक कॉइल में current रहेगा, ठीक है, और उसमें हम रेजिस्टेंस को क्या करेंगे, इंक्रीज डिक्रीज करेंगे, जिसकी वजह से current इंक्रीज डिक्रीज होगा और मैग्नेटिक फील्ड भी चेंज होगा, जिसकी वजह से फ्लक्स भी क्या होगा, फाई टू जो है flux linked with secondary coil, ठीक है। जो सेकेंडरी कॉइल में जो फ्लक्स है वो क्या होगा, चेंज होगा, फ्लक्स चेंज होगा तो यहाँ एक current क्या हो जाएगा, इंड्यूस हो जाएगा, ठीक है। तो फाई टू जो है वो I one जो current है प्राइमरी कॉइल में उस पर डिपेंड करता है, ठीक है। और स्टूडेंट्स जी इस फेनामेना को बोलते हैं हम Mutual Induction, और इसका डेरिवेशन, इसका जो फॉर्मूला हम क्रिएट करेंगे, फाई टू जो होगा वो I one के क्या होगा, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, ठीक है। यहाँ से स्टार्टिंग करेंगे हम, फाई टू जो होगा I one के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, तो फाई टू इक्वल्स टू हो जाएगा एम आई वन, ठीक है। जहाँ पर एम क्या होता है, coefficient of mutual induction, या तो आप Mutual Inductance बोल सकते हो उसको, ठीक है। तो एम इक्वल्स टू होगा phi two upon I one. और ध्यान रहे कि जो फाई टू होता है वो होता है flux linked with secondary coil या नियर बाय अदर कॉइल बोल सकते हो, और जो I one होता है वो current होता है इन द प्राइमरी कॉइल, ठीक है।
तो Mutual Induction आपने सीखा कि Mutual Induction Mutual Induction मतलब क्या होता है कि जब किसी भी एक कॉइल में current चेंज हो तो उसके पास में रखी हुई जो कॉइल है उसमें फ्लक्स चेंज होता है, जिसकी वजह से उसमें ईएमएफ क्या हो जाता है, इंड्यूस हो जाता है। और इस प्रोसेस को या इस फेनामेना को क्या बोलते हैं हम, Mutual Induction, ठीक है। और जो फ्लक्स फाई टू है वो I one पे निर्भर है, जितना I one बढ़ेगा उतना फ्लक्स भी क्या होगा, इंक्रीज होगा। तो एम इक्वल्स टू आ गया हमारे पास formula phi two upon I one. अब स्टूडेंट्स एक और फार्मूला बना देते हैं इसका, ई इक्वल्स टू क्या होता है, minus D phi two upon D T. अब देखो ई कहाँ से आया, इसमें जो ई एम एफ इंड्यूस होगा उसको बोलेंगे हम ई, और ई किस पे निर्भर है, फाई टू पे। ई इक्वल्स टू क्या होगा, minus D phi two upon D T by Faraday's law. तो ई इक्वल्स टू होगा minus D phi two upon D T, और फाई टू का फार्मूला स्टूडेंट्स यहाँ से देखो आप, फाई टू इक्वल्स टू क्या है, एम आई वन। तो फाई टू की जगह हम क्या रख देंगे, इसकी जगह एम आई वन। एम को कांस्टेंट को बाहर ले लो आप, तो आ जाएगा आपके पास D I one upon D T. तो जो एम का फार्मूला आपके पास क्रिएट हुआ वो, वो हो गया minus E upon D I one upon D T. तो D I one upon D T से आप क्या समझते हो, D I one upon D T होता है rate of change of current in the primary coil, ठीक है। और जो ई है वो है E M F induced in the secondary coil, ठीक है ना। इन सब चीज टर्म्स को आपको एकदम अच्छे से समझना है कि ये इनका मीनिंग क्या क्या है, ठीक है। अब देखो स्टूडेंट्स एक डेरिवेशन है स्टूडेंट्स में, अगर हम दो सोलेनॉइड को एक ही एक्सिस में रख देते हैं, ठीक है, उनकी जो एक्सिस है वो सेम है और एक के ऊपर एक उनकी जो कॉइल है वो लपेट देते हैं, और उनकी जो लेंथ है वो क्या है, एल है, और जो सेकेंडरी और प्राइमरी पे जो टर्न्स है, नंबर ऑफ टर्न्स, वो है एन वन एन टू, ठीक है। तो इसका जो डेरिवेशन, डेरिवेशन है स्टूडेंट्स, इसका डिराइव करके हमें एक Mutual Inductance मिलता है इन दोनों कॉइल का, वो होता है mu naught N one N two A upon L. और स्टूडेंट्स अगर इन दोनों के बीच में अगर मीडियम आ गया म्यू पर, परमेबिलिटी का, तब इसका जो फॉर्मूला है दोबारा से चेंज हो जाएगा, जैसे हमने पिछले केस में करा था, वो क्या हो जाएगा, देखो अगर म्यू, म्यू परमेबिलिटी का जो मीडियम आ जाता है इनके बीच में, तो हम यूज़ करेंगे म्यू, म्यू नॉट की जगह क्या आ जाएगा म्यू, तो M equals to mu N one N two A upon L हो जाएगा, ठीक है। और स्टूडेंट जो ए और एल है, आप इसमें कंफ्यूज हो रहे हो कि ए क्या है, ए है एरिया ऑफ कॉइल, ठीक है, और जो एन वन एन टू है वो नंबर ऑफ टर्न्स है, और एल जो है लेंथ ऑफ सोलेनॉइड है, ठीक है। तो म्यू को जो हमने फॉर्मूला बनाया था, म्यू आर इक्वल्स टू क्या होता है, म्यू अपॉन म्यू नॉट, तो म्यू इक्वल्स टू होगा mu R into mu naught, तो म्यू की जगह आप रख दोगे mu R into mu naught और N one N two A upon L वैसे ही रहेगा। तो ये आ गया हमारे पास इसका फॉर्मूला, ठीक है। अब देखो स्टूडेंट्स इसको रिवाइज कर लेते हैं फटाफट Full Chapter को। देखो सबसे पहला जो फॉर्मूला पढ़ा था वो था Faraday's law, E equals to minus N D phi upon D T. E क्या होता है induced EMF, एन क्या होता है नंबर ऑफ टर्न्स, और D phi upon D T क्या है rate of change of flux, ठीक है। फिर एल लेंथ की रॉड को हम जब मूव करते हैं मैग्नेटिक फील्ड में, मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलरली, तो उसमें जो EMF जनरेट होता है इस रॉड में वो होता है बी एल वी, ठीक है। और जब हम रॉड को थीटा एंगल से रोटेट करते हैं, ठीक है, सर्कुलर एक सर्कल में रोटेट करते हैं, तो उसमें EMF इंड्यूस होता है half B L square omega. और ओमेगा जो होता है वो क्या होता है, एंगुलर वेलोसिटी। इसका जो फार्मूला होता है d theta upon d t होता है, या two pi upon time, time period, और टू पाई एफ भी होता है, और इसकी यूनिट होती है रेडियन पर सेकेंड, ठीक है। और induced EMF की यूनिट तो आपको पता होगी, वोल्ट में आएगा इसका आंसर, ठीक है ना। और जो self inductance का फॉर्मूला हमने पढ़ा था वो था फ्लक्स अपॉन current, ठीक है। और एक और फार्मूला था minus induce EMF upon rate of change of current, D I upon D T. और Mutual Inductance का फार्मूला आया था phi two upon I one. Phi two था flux in the secondary coil, flux linked with secondary coil, I one है current in the primary coil, ठीक है। और Mutual Inductance का एक और फार्मूला हमने ड्राइव किया था वो था minus E upon D I one upon D T. Series में अगर हम इंडक्टर्स को जोड़ दें L one L two L three को तो वो ऐड हो जाते हैं, हमने ये पढ़ा था, ठीक है। और हम पैरेलल में जोड़ते हैं तो कैसा हो जाता है, क्या इक्विवेलेंट जो इंडक्टेंस है वो कैसे निकलता है, one upon L one, one upon L equals to one upon L one plus one upon L two plus one upon L three, ठीक है। फिर हमने सोलेनॉइड का म्यूचुअल, फिर हमने सोलेनॉइड का self inductance निकाला था, वो था mu naught N square upon, फिर हमने सोलेनॉइड का self inductance निकाला था वो था mu naught N square A upon L, ठीक है ना। और Mutual Inductance हमने दो सोलेनॉइड को अगर हम कोएक्सियली रख दें, दोनों की एक, एक ही एक्सिस में रख दें दोनों को, तो जो Mutual Inductance निकल के आया था वो था mu naught N one N two A upon L, ठीक है। तो ये था हमारा स्टूडेंट्स सिक्स्थ चैप्टर Class 12 का Electromagnetic Induction. अगर आपको नोट्स चाहिए तो आप डिस्क्रिप्शन से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। तब तक गुड बाय, टेक केयर, मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में।